आज मैं आपके लिए के आई हूं बहुत ही इफेक्टिव हम रिमीडी जो आपकी स्किन को लाइटनिंग ब्राइटनिंग के साथ आपको बहुत ही खुबसुरत सा एक ग्लो देगा आपके चहरे पर तो इस रिमीडी को स्टार्ट करने मेरे चैनल को अपारी जरूर की जिए गया आप टक मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूब जरूर के ज़िए आपज्वाण की तक मेरे टे मेरे वीडियो मिस्स ना कर सके तो without investing any time. यहां पर हमें चाहिए सिर्फ तीन इंक्रीडियन्स जो हमारे स्कीन को ग्लो देगा साथ ही लाइटनिंग और बैटनिंग का भी काम करेगा सबसे पहले हमें चाहिए राइस फ्लार में काफी बेनेफिट्स होते हैं यह मैं आपको कभी फिर बताऊंगी इतना बता सकते हूं कि राइस प्राय हमारे स्कीन को लाइटनिंग और ब्राइटनिंग काम करता है तो हमें चाहिए लेमन नीमबू हमें हाफ लेमन चाहिए लेमन में भी बहुत सारे बेनेफिट्स होते हमारे स्कीन के लिए यह हमारे यहां पर मैंने लिया है एक बाउल में सबसे पहले हम एड़ करेंगे राइस फ्लार चावल का आटा हमें अपनी कॉंटिकी के सबसे लिया है अगर आप इसे यूज करते हैं तभी आपको बनाएंगे तो अच्छा होगा अगर आपको टोर करके रखना है तो आप अपसे फ्रीज में भी स्टोर कर सकते हैं इस रीमेडी को तो हमें एक हाफ चमज अपना राइस प्लार लेना है सेकेंड हम लेंगे लेमन हाफ लेमन हमें इसमें डालना है थर्ड हम लेंगे ऐलोवेरा जेल अलोवेरा जेल को हम हाफ टेबल स्पून लेंगे आप टेबल स्पून आपको अलोवेरा जेल लेना है आप और इसमें थोड़ा सा हमको वाटर एड़ करना है यानि कि पानी ज्यादा नहीं इसके हमें ठिक कॉंटिटी चाहिए फ्रेंड्स इस अप्लाइ करते हैं इस तरह से आपको पेस्ट बनाना है चलिए इसे अप्लाइ करते हैं अब इस पैक को अपने फेस पर अगया अपनी स्कीन पर लगाना है और अच्छे से इसे रब करना है ताकि आपके सारी स्कीन की जो डर्ट है वो रिमोव जाए आपको वाइट से ब्रैकेट से और भी से रिमोव हो जाएंगे अच्छे से इसे स्क्रबिंग करना है अब इसे आपको पांस या दस मिनिट तक इसको स्क्रब करना है अभी 15 निट हो गया है नोरा अब जो एक स्ट्राइक काफी हब तक सूप गया है अभी इसे आप थंडे पाने से वाश कर सकते हैं मैं वाश करके आपको दिखाती हूं आप रिजल्स देख सकते हैं कितने अच आज का रिव्यू होप डिस वीडियो इस हेल्पुल तो यू गाइस अगर आपको अगर आपको कुछ नए वीडियो देखना है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं मिलती हूं मैं आपको नेक्स वीडियो में कुछ नया लेकर तिल दिन बाई